Mai Atal Hoon मूवी आज की जनरेशन को सिनेमा में इतना लाने में कामयाब नहीं हो पाई, क्योंकि Biopic है तो इतना लोग इंटरेस्ट नहीं दिखाते और देखने भी नहीं जाते। मुझे लगता है इस मूवी के पीछे ये भी रीज़न रहा होगा कि इतने लोग वहाँ तक नहीं सिनेमा तक पहुँच पाए, इसकी प्रमोशन उस तरीके से नहीं की गई। लेकिन अगर मैं एक मूवी की बात करूँ, ये मूवी बहुत जल्दी सीन हमारे सामने लेकर आ जाती है जिसे देखकर लगता है यार अब क्या हुआ, ये कैसे हुआ, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है। बट हाँ, ये भी बात मुश्किल है कि भैया ढाई घंटे में किसी के पूरे जीवन के बारे में बताना, वो चीज़ मुझे लगता है पॉसिबल ही नहीं है। अगर ये Web Series बनकर आती तो और ज़्यादा उठकर ये निकल सकती थी। लेकिन इस मूवी की सबसे अच्छी चीज़ है Pankaj Tripathi जी ने इसमें एक्टिंग की है, एक तरफा की है, वो सच में उसमें वो करेक्टर को जी रहे हैं। और Atal Bihari Vajpayee जी पे है तो बीजेपी वर्सेस कांग्रेस है, तो ऐसा लग रहा है कि कांग्रेस को एक तरह से मतलब देखने में आ रहा है कि उनकी जो स्माइल है और करेक्टर को प्रेजेंट करने का तरीका है तो वो थोड़ा सा विलन की तरीके से लग रहा है। और कुछ लोग इसे प्रोपोगंडा भी बोल रहे हैं। अब मैं तो इस पर कुछ टिप्पणी नहीं देना चाहूँगा, आप खुद सिनेमा में जाओ, खुद एक्सपीरियंस करो कि ऐसा कुछ है या नहीं है, वो आप पे मतलब निर्भर करता है। मैंने एक Web Series का Review किया था इंडियन पुलिस फोर्स का, जिसमें मैंने अपने ओपिनियन दिए थे कि मेरे हिसाब से ये चेंजेस हो सकते थे, इसमें ये चीज़ें नहीं आ सकती थी, या उन्होंने पुराने तरीके से कॉन्सेप्ट को दिखाया है, तो वो मेरे अपने ओपिनियन थे और मैंने उसके बारे में जो जो मुझे लगा मैंने बताया। लेकिन किसी को वो चीज़ पसंद नहीं आई तो मैंने कहा हाँ बात तो आपकी भी सही है। उन्होंने कहा कि आपको अच्छी नहीं लगी इसका मतलब ये नहीं है कि सबको अच्छी नहीं लगी, कि हाँ भैया किसी को अच्छी भी लग सकती है। तो मैं मतलब आगे से ध्यान रखूंगा कि अपने ओपिनियन नहीं थोपूंगा, मैं आप लोगों पे वो चीज़ छोड़ दूंगा, उसके बारे में जो मुझे लगेंगे कि ये इसके सही पॉइंट है, ये ये इसके गलत पॉइंट है, वो मैं आप तक लेकर आ जाऊंगा। खैर उसके लिए मैं तहे दिल से माफ़ी चाहता हूँ। और उसके बाद हम अटल मूवी की बात कर रहे थे, तो अभी इसका जो थर्ड डे का कलेक्शन है वो ढाई करोड़ के आसपास का पहुँच चुका है। तो ओवरऑल कलेक्शन वाइज तो सही ही जा रही है, लेकिन मूवी बहुत जल्दी, एक तो मतलब ऐसा लग रहा है कि जल्दबाजी में बनाई गई है। आ, बाकी वही है कि ढाई घंटे में पॉसिबल ही नहीं है इतनी सारी चीज़ें। अगर ओवरऑल अगर इसको देखा जाए ठीक है, एक टाइम देखी जा सकती है, लेकिन ये मेरे ओपिनियन के थ्रू <laughs> आप जाकर देखिए या इसका ट्रेलर देख लीजिए, उससे तय कर लीजिए कि आपको ये मूवी देखने जाना है या नहीं जाना है। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय दोस्तों।